नमस्कार। झारखंड राष्ट्रीय साधन सह मेधा छात्रवृत्ति अर्थात NMMS परीक्षा इक्कीस बाईस, दो हज़ार इक्कीस बाईस की परीक्षा की MATHS का ये SOLVED पेपर है और यह इसका PART- 2 है। PART- 1 में हमने 10 प्रश्नों को हल किया था, प्रश्न संख्या 71 से लेके 80 तक। अब PART- 2 में प्रश्न संख्या 81 से लेकर 90 तक अर्थात अगले 10 प्रश्न हल करने जा रहा हूं। प्रश्न संख्या 81 है, कोई डीलर लागत मूल्य पर 20% बढ़ाकर वस्तुओं की सूची बनाता है तथा वह 10% की छूट देता है, उसका लाभ प्रतिशत है। आ, 10%, 8%, 9% या आठ पूर्णांक एक बटा चार प्रतिशत। तो आइए इसे हल करते हैं, देखते हैं किस तरह से यह हल किया जाता है। मान लिया कि लागत मूल्य बराबर 100 रुपया, तो इसका अंकित मूल्य, सूची मूल्य, सूची बनाता है अर्थात अंकित मूल्य, तो अंकित मूल्य यह 20% बढ़ा के, अ, बनाता है, तो 100 में हम 20 रुपया जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा 120 रुपया। अब वो 10% की छूट देता है इस अंकित मूल्य पर, इस अंकित मूल्य पर दस प्र-, अ, 10% की छूट देता है। तो इस जो छूट है जिसे हम बट्टा भी कहते हैं उसे पहले निकालते हैं। बट्टा बराबर, अ, 120 रुपया जो अंकित मूल्य है का 10%, अर्थात 120, अ, गुना 10 बटा 100। तो ये शून्य, ये शून्य और ये शून्य, ये शून्य कैंसिल हो गया, तो ये बच गया 12 रुपया। आ, तो वो 10% छूट देता है। तो अब इसका जो विक्रय मूल्य होगा वो क्या होगा? आ, विक्रय मूल्य तो 120 रुपया उसने अंकित मूल्य रखा था और 12 रुपया वो बट्टा यानी छूट दे दे रहा है, तो अब उसका विक्रय मूल्य हो गया 108 रुपया। तो इसका जो लाभ प्रतिशत है वो कितना हो जाएगा, आ, कितने में खरीदा था, 100 में, और बेचा वो कितना, 108 रुपया में। तो ये 108 घटाओ 100 यानी 8%। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर 2 सही है। एक बात मैं यहाँ बना दूं, आ, बता दूं कि आ, देखिए यहाँ पर तो आ, थोड़ा सा सॉरी ये लिखने में थोड़ी गलती हो गई, ये अंकित मूल्य है, ये हमने आ, गलत लिख दिया था, आ, अंकित मूल्य। हाँ हाँ, जो मैं कहने जा रहा था कि आ, ये, ये प्रश्न अगर आपको बोर्ड में आता है तो आपको इस तरह से पूरा बनाना होगा, लेकिन अगर ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के अंतर्गत स्कॉलरशिप परीक्षा में आता है तो आपको इतना लिखना नहीं है और इसको शॉर्टकट करते हुए आपको चलना है। आ, मैंने समझाने के ख्याल से इसे पूरा डिटेल में बनाया है। प्रश्न संख्या बिरासी, एक छात्रावास में 75 छात्रों के लिए 24 दिनों के खाद्य का प्रबंध किया गया था। यदि 15 छात्र छात्रावास छोड़ दिए तब कितने दिनों तक खाद्य का प्रबंध होगा? 34 दिन, 35 दिन, 30 दिन, 32 दिन। तो आइए इसे हल करते हैं। आ, ये एक एक नियम से हम चलेंगे। 75 छात्रों के लिए 24 दिनों का खाद्य पदार्थ है, इसलिए एक अगर छात्र एक ही रहेगा तो ये ज़्यादा दिन के लिए होगा, यानी 75 गुनी गुने 24 दिनों का। 15 छात्र छोड़ देते हैं, यानी 75 में 15 घट गए तो बच गए अब 60। तो 60 छात्रों के लिए खाद्य पदार्थ कितने दिनों तक रहेगा? तो ये हो जाएगा 75 गुना 24 बटा 60। तो इसे हम काट के देखते हैं, आ, ये कैसे कटेगा। आ, ये 15 से काटते हैं, 15 चौके 60 और ये 15 पचे 75। तो 4 से फिर ये काटेंगे तो 24 छः बार में, तो ये हो गया 30 दिन। अर्थात अब जो खाद्य पदार्थ है वो 30 दिन चलेंगे। तो इसमें हमारा ये आंसर कौन सा है, तीसरा वाला।
क्वेश्चन नंबर 83, कोई गाड़ी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलकर गंतव्य स्थान पर पहुंचने में दो घंटे लेती है। वही गाड़ी 80 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आ, चलने पर उसकी गंतव्य स्थान पर पहुंचने में कितना समय लेगी? उसी गंतव्य। आंसर है यहाँ एक घंटा तीस मिनट, एक घंटा चालीस मिनट, दो घंटा चालीस मिनट और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो आइए इसे हल करते हैं। हम लोग एक फॉर्मूला जानते हैं, दूरी बराबर चाल गुने समय या समय गुने चाल, जो कहें। तो अभी ये गाड़ी कितनी दूरी तक जाती है ये निकालेंगे। तो यहाँ दिया हुआ है 60 किलोमीटर प्रति घंटा चाल है और समय है दो घंटा। तो ये कितनी दूरी जाती है? 120 किलोमीटर। यानी जिस गंतव्य स्थान की यहाँ बात की जा रही है वो 120 किलोमीटर है। तो अब चाल बदल गया है 80 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। तो ये समय मांगा जा रहा है, समय पूछा जा रहा है। तो समय का फॉर्मूला होता है पुनः समय बराबर ये हो जाएगी दूरी बटे चाल। इन फार्मूला को आप याद रखेंगे। तो दूरी है 120 किलोमीटर और चाल जो नया चाल है वो 80 किलोमीटर प्रति घंटा है, ये है। तो अब इसे हम काटते हैं तो 40 से 40 दूनी और ये 40 से 40 दिया, तो ये हो गया तीन बटा दो घंटा, अर्थात एक घंटा एक बटा एक पूर्णांक एक बटा दो घंटा। तो आधा घंटा, ये एक बटा दो यानी आधा घंटा, आधा घंटा मतलब तीस मिनट, तो ये हो जाएगा एक घंटा तीस मिनट। तो ये हमारा कौन सा ऑप्शन सही है? एक नंबर ऑप्शन हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर 84, किसी परीक्षा में कुल परीक्षार्थियों में पैंसठ प्रतिशत उत्तीर्ण हुए। यदि अनुत्तीर्ण परीक्षार्थियों की संख्या 420 हो तो कुल आ, कितने परीक्षार्थी हैं? टोटल परीक्षार्थी पूछ रहा है। ऑप्शन वन है 500, टू है 1200, तीन है 1000 और चार है एक हजार छः सौ पच्चीस। आइए इसे भी हल करते हैं। तो ये उत्तीर्ण परीक्षार्थियों का प्रतिशत कितना है? और उत्तीर्ण परीक्षार्थियों का प्रतिशत, ये पैंसठ प्रतिशत है। तो अनुत्तीर्ण कितने हुए, यानी अनुत्तीर्ण परीक्षार्थियों का प्रतिशत, तो ये 100 से हम घटा देते हैं पैंसठ को, प्रतिशत बराबर पैंतीस प्रतिशत। तो उत्तीर्ण परीक्षार्थियों की संख्या मांगा जा रहा है, उत्तीर्ण सॉरी कुल परीक्षार्थियों का संख्या मांगा जा रहा है। तो कुल परीक्षार्थियों की संख्या हो जाएगी, आ, याद रखिए इसको 100, ये 35 प्रतिशत है ना, तो 100 बटा पैंतीस लिखेंगे और जो उत्तीर्ण परीक्षार्थियों की संख्या दिया हुआ है वो 420, ये ऊपर में लिखेंगे। तो अब इसे काटेंगे हम, पाँच से ये आ, सात बार में कट गया और ये पाँच से बीस बार में, और सात से इधर हम काटेंगे तो सात छक बयालीस और ये एक शून्य साठ, तो ये हो गया बारह सौ। तो हमारा आंसर आ गया, जो कुल परीक्षार्थी की संख्या थी वो बारह सौ। प्रश्न संख्या पचासी यानी एटी फाइव। दो नल एक हौज को क्रम से 10 घंटे तथा 12 घंटे में पूरा भर दे पाते हैं और एक तीसरा नल पूरे हौज को 20 घंटे में खाली कर पाता है। यदि तीनों नल एकाएक चल देते हैं तो हौज कितने समय में पूरा भरेगा? आइए इसे हल करते हैं। और यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है सात घंटे पंद्रह मिनट, सात घंटे तीस मिनट, सात घंटे पैंतालीस मिनट और आठ घंटे। तो ये हम देखते हैं कि क्या होगा, इसे हल करते हैं। ये पहला नल जो है वो दस घंटे में भरता है, तो पहला नल दस घंटे में भरता है पूरा हौज को, तो एक घंटे में कितना भरे भरेगा? एक घंटे में दस घंटे पहले पहला नल द्वारा पहला नल द्वारा एक घंटे में हौज का भरा गया भाग, हौज का भरा गया भाग, तो ये हो जाएगा एक बटा दस।
ठीक इसी तरह से दूसरा नल द्वारा एक घंटे में जो हौज का भाग भरा जाएगा तो वो हो जाएगा एक बटा बारह। अब तीसरा नल खाली करता है तो तीसरा नल द्वारा एक घंटे में हौज का खाली किया गया या खाली किया जा सकने वाला किया गया भाग, तो ये हो जाएगा एक बटा बीस। तो तीनों नल अगर एक घंटे में कितना भर सकते हैं, तो पहले हम दो नल कितना भर सकते हैं उसको देख लेते हैं। इसलिए मान लीजिए अभी तीसरा नल हमारा नहीं खुला है, सिर्फ दो ही नल खुलता है, तो अगर दो नल एक साथ खोल दिए जाएं तो कितना भाग भर जाएगा। तो पहले, अ, पहले दो नलों द्वारा एक घंटे में भरा जाने वाला भाग, हौज का भाग, तो ये जोड़ देंगे हम, एक बटा दस जोड़ एक बटा बारह, तो ये, अ, लसा हो जाएगा साठ, यहाँ हो जाएगा छः जोड़ पाँच यानी ग्यारह बटे साठ। इतना भाग ये दोनों नल खुलेंगे तो भर देंगे। लेकिन एक तीसरा नल इसे खाली कर रहा है, तो तीनों नल, तीनों नल, अ, द्वारा एक घंटे में भरा, अ, जाने वाला भाग या भरा जाने वाला हौज का हौज। तो ये दो नल भर रहे हैं एक घंटे में इतना, और तीसरा नल खाली कर रहा है एक घंटे में एक बटा बीस। तो ये भरे वाले से, आ, खाली करने वाला का हम घटा दे रहे हैं, तो यहाँ पर लसा हो जाएगा साठ, तो ये हो गया ग्यारह और ये, आ, तीन हो जाएगा, आ, तो हमारा आ जा रहा है आठ बटा साठ भाग। तो इसका अर्थ है कि तीनों नल, तीनों नल द्वारा पूरा हौज भरने में लगा समय बराबर साठ बटा आठ, है ना। एक एक नियम अगर करेंगे तो ये इतना ही आएगा। तो अब इसे हम काटते हैं तो ये चार दूनी आठ और ये चार से पंद्रह बार में, यानी पंद्रह बटे दो घंटा। अब इसे हम भाग देते हैं तो ये सात पूर्णांक एक बटा दो घंटा, और एक बटा दो का मतलब होता है आधा, यानी साढ़े सात घंटा, अर्थात सात घंटा तीस मिनट। तो इसमें हमारा कौन सा ऑप्शन है? ये दूसरा वाला ऑप्शन सही है, सात घंटा तीस मिनट। क्वेश्चन नंबर 86, समांतर चतुर्भुज के किसी दो संलग्न कोणों का अर्धक प्रतिच्छेद करता है 30 डिग्री पर, 45 डिग्री पर, 60 डिग्री पर, 90 डिग्री पर। तो आइए एक समांतर चतुर्भुज हम बनाते हैं। यहाँ ये आ, समांतर चतुर्भुज है, तो ये इस तरह से प्रतिच्छेद करता है। संलग्न, संलग्न मतलब आसन्न, तो ये और ये कोण आसन्न कोण है, संलग्न है, तो इसका जो अर्धक है ये बीच से ये, तो इसका जो डायगोनल होता है वो अर्धक होता है ये और ये, ये अर्धक है। तो अर्धक का मतलब हुआ कि आधा करता है ये दोनों। और एक बात हम जानते हैं कि जो आसन्न कोण होते हैं, ये ए बी नाम दे देते हैं, तो यहाँ जो आसन्न कोण है ए और बी, तो इसका योग होगा 180 डिग्री। कोण ए जोड़ कोण बी जो संलग्न है इसका योग होगा 180 डिग्री। तो इसका अर्धक यहाँ पर जो भी होगा आधा हो जाएगा, ये भी जो भी आधा होगा, तो अर्थात ये कोण और ये कोण का योग होगा कितना, 90 डिग्री। 90 डिग्री ये, ये दोनों कोण हो गए, है ना, इसका अर्धक। तो ये जो कोण है तो ये कितना बच जाएगा, 90 डिग्री। तो हमारा ये हो गया आंसर 90 डिग्री। एक बार फिर से इसको दोहरा देते हैं। आ, ये समांतर चतुर्भुज है और ये जो है और ये है इसका अर्धक है इन दोनों कोणों का। और हम लोग जानते हैं कि ये संलग्न कोण अर्थात आसन्न कोण का योग 180 डिग्री होता है। तो इन दोनों का जो अर्धक है, जो आधा है, तो उसका योग 90 डिग्री होगा। तो ये कोण, ये कोण और ये कोण जब 90 डिग्री है तो तीसरा कोण 180 से 90 घटा दिए तो 90 डिग्री बच गया। तो ये जो अर्धक, ये जो है प्रतिच्छेद कर रही है, ये 90 डिग्री पर है। प्रश्न संख्या 87, किसी समलंब का क्षेत्रफल 180 सेंटीमीटर है तथा उसकी ऊंचाई 9 सेंटीमीटर है। यदि समांतर भुजाओं में से एक दूसरे से 6 सेंटीमीटर अधिक लंबा है तो समांतर भुजाओं की अधिक लंबी भुजा की लंबाई कितनी है। तो एक समलंब चतुर्भुज हम बनाते हैं इस तरह का। ये समलंब चतुर्भुज का जो गुण होता है वो ही होता है कि एक पेयर जो होता है आमने सामने की भुजा वो समांतर होती है। तो ये हम ऊंचाई ले लेते हैं, ये है ऊंचाई, और ये दो भुजा है इसको हम ए ले लेते हैं, छोटी वाली भुजा। तो प्रश्न के अनुसार दूसरी भुजा 6 सेंटीमीटर ज़्यादा होगी, तो ये वाला भुजा ए प्लस सिक्स होगा, है ना। तो यहाँ क्षेत्रफल समलंब चतुर्भुज का क्या होता है, तो समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल यहाँ पर दिया हुआ है 180 सेंटीमीटर स्क्वायर, और इसका फॉर्मूला होता है एक बटा दो इंटू ऊंचाई इंटू जो समांतर भुजाएँ हैं उनका योग। तो एक समांतर भुजा ये है, एक ए है सॉरी, और दूसरा है ए प्लस सिक्स। फिर से फॉर्मूला देख लीजिए, एक बटा दो गुना ऊंचाई गुना समांतर भुजाओं का योग। तो यहाँ समांतर भुजाएँ हमने लिए है ए और दूसरा है ए प्लस सिक्स इसका टू एक सौ अस्सी। अब इसे हल करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो एक बटा दो ऊंचाई यहाँ दिया हुआ है, ऊंचाई दिया हुआ है नौ, तो ये a plus a plus six यानी टू ए प्लस सिक्स हो जाएगा बराबर एक सौ अस्सी। या ये दो को इधर लेते आते हैं तो यहाँ पर ये हो गया तीन सौ साठ और ये नौ से गुना होगा, नौ दूनी अट्ठारह ए और फिर छः नमा चौवन, या अट्ठारह ए बराबर तीन सौ साठ घटाओ चौवन बराबर तीन सौ छः, या ए बराबर तीन सौ छः बटा अट्ठारह। तो इसे जब हम काटेंगे अट्ठारह से तो ये आ जाएगा हमारा सत्रह। तो हमें अधिक लंबी भुजा चाहिए, इसलिए अधिक लंबी भुजा, दोनों भुजा में से एक अधिक लंबी है, ये है बराबर ए प्लस सिक्स यानी सत्रह जोड़ छः अर्थात तेईस सेंटीमीटर। तो ये कौन सा है? दो नंबर हमारा सही है। प्रश्न संख्या अट्ठासी, पांच संतरे दस रुपये में खरीदे जाते हैं और छह संतरे पंद्रह रुपये में बेचे जाते हैं, इसका लाभ प्रतिशत है ऑप्शन एक पचास प्रतिशत, ऑप्शन टू चालीस प्रतिशत, ऑप्शन थ्री पैंतीस प्रतिशत और ऑप्शन चार पच्चीस प्रतिशत। आइए इसे भी हल करते हैं। आ, पांच संतरे का मूल्य दस रुपया है तो एक संतरे का मूल्य कितना होगा? एक संतरे का क्रय मूल्य है, सॉरी ये आ, क्रय मूल्य, तो ये हो जाएगा दस बटा पाँच यानी दो रुपया। इसी तरह से एक संतरे का विक्रय मूल्य पंद्रह रुपया में छः बेचा जाता है तो पंद्रह बटे छः ये हमारा आ, हो गया विक्रय मूल्य। तो एक संतरे के लिए लाभ कितना हो रहा है? एक संतरे के लिए लाभ पंद्रह बटे छः घटाओ दो, यही ना है। तो ये हो गया लस छः पंद्रह घटाओ छः दूनी बारह यानी तीन बटा छः अर्थात एक बटा दो रुपया। तो अब लाभ प्रतिशत हमें चाहिए। लाभ प्रतिशत क्या होता है? लाभ बटा क्रय मूल्य गुना एक सौ। तो यहाँ पर लाभ कितना हो गया, एक बटा दो रुपया, और क्रय मूल्य कितना था, आ, दो रुपया, ये गुना एक सौ, तो ये हो जाएगा एक बटा दो गुना दो और गुना एक सौ, अर्थात ये हो गया एक सौ बटा चार यानी पच्चीस प्रतिशत। तो ये वाला हमारा हो गया चौथा नंबर। अब है 89, किसी बेलन का व्यास 14 सेंटीमीटर तथा वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल 220 सेंटीमीटर है, तो बेलन का आयतन क्या होगा? आइए इसे भी हल करते हैं। तो यहाँ वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल दिया हुआ है, तो उससे हमें देखिए यहाँ पर ऊंचाई नहीं दिया हुआ है, तो हम इस क्षेत्रफल वाले से की सहायता से हम ऊंचाई पहले निकालेंगे। तो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ये हो गया 220, और वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है टू पाई आर एच बराबर 220। टू पाई का मान हम जानते हैं बाईस बटे सात, और आर कितना है, व्यास है चौदह सेंटीमीटर, तो ये आर यानी त्रिज्या उसकी आधी होती है, तो ये सात सेंटीमीटर इंटू एच बराबर 220। तो ये सात और सात कट गया, तो एच बराबर ये दो सौ बीस बटे ये चौवालीस, तो बाईस दहा ये हो गया, बाईस दूनी, अब फिर दो से एक काटेंगे तो पाँच बार में, तो एच हमारा आ गया पाँच सेंटीमीटर, एच अर्थात ऊंचाई। तो आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, बेलन के आयतन, बेलन का आयतन ये होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो पाई हमारा है बाईस बटे सात, आर यानी त्रिज्या है सात, तो सात का वर्ग यानी सात गुने सात, और एच अभी हमने निकाला वो है पाँच, तो ये सात और ये सात कट गया। अब आप इसको गुना कीजिए, तो ये गुना करने के बाद आपका कितना आ जा रहा है, गुना कीजिए आप खुद से, और गुना करने पर आपका क्या आ जा रहा है, देखिए ये सात सौ सत्तर सेंटीमीटर क्यूब। तो ये कौन सा हमारा है, आ, ऑप्शन वन। अब नब्बे नंबर, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, निम्न में से किस चतुर्थांश में माइनस सेवन माइनस वन पड़ेगा? और उत्तर है तृतीय, चतुर्थ, द्वितीय, प्रथम। तो ये जो आ, ग्राफ होता है, देखिए इस तरह से ये ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस। ये इस ये ये जो है ये ओरिजिन है शून्य, और इधर एक दो तीन ये पॉजिटिव सब आएगा नंबर, ठीक है। और इधर एक्स का ये निगेटिव आ जाएगा, minus one, minus two, minus three. इसी तरह से ये वाई एक्सिस में इधर पॉजिटिव होगा नंबर सब एक दो तीन इस तरह से, और इधर हो जाएगा निगेटिव इस तरह से। तो ये इसे कोऑर्डिनेट्स कहते हैं, ये एक्स कोऑर्डिनेट है, ये वाई कोऑर्डिनेट है। तो एक्स में माइनस सात हम किस ओर ले सकते हैं? इस तरफ होगा, यहां पर कहीं, इस लाइन में कहीं पर होगा। और ये वाई कोऑर्डिनेट माइनस वन, अगर इधर कहीं सात है तो हमने लाइन पूरा आगे तक नहीं किया है। अच्छा, इसे करके ही दिखा देते हैं। देखिए इसे हम आगे कर देते हैं, तो minus three, minus four, minus five, minus six, ये माइनस सेवन। तो ये जो कोऑर्डिनेट होगा माइनस सेवन माइनस वन, तो माइनस सेवन यहाँ हो गया और माइनस वन यहाँ हो गया, तो ये बिंदु कहीं हो जाएगा माइनस सेवन माइनस वन। इसे हम चतुर्थांश कहें या क्वाड्रेंट कहें, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, ये सेकंड होता है, ये थर्ड होता है और ये फोर्थ होता है। तो ये जो कोऑर्डिनेट्स हैं तो ये किस क्वाड्रेंट में आ रहे हैं, किस चतुर्थांश में आ रहे हैं? थर्ड में, तृतीय में। तो हमारा आंसर होगा थ्री। आशा होगा कि इन प्रश्नों को आपने अच्छे से समझ लिया होगा। मैंने आ, इन प्रश्नों को डिटेल में इस तरह से बताया है कि अगर ये बोर्ड की परीक्षा में भी आए तो आप इसे पूरे विस्तार से लिख सकें। और वैसे अगर ये स्कॉलरशिप परीक्षा में आता है तो ये ऑब्जेक्टिव होगा। वैसी स्थिति में आपको आ, लिखना नहीं है, बल्कि शॉर्टकट मेथड से जाकर उसका आंसर तक पहुंचना है। मैंने डिटेल से इसलिए समझाया है कि आप अच्छी तरह इसे समझ जाएं और इस तरह के जितने भी प्रश्न आए उन्हें आप हल कर सकें। धन्यवाद।